हेलो स्टुडेंट्स चलिए स्टार्ट करते बटा एक्सरसाइज 14.3 का क्योस्टन नंबर 7 देखते हैं क्या है स्टेटमेंट रीड करेंगे एक बार NCRT मैथ से दा डिस्ट्रिब्यूशन बिलो गिव्ज दा वेट ओफ 30 स्टुडेंट्स ओफ एक क्लास find the median weight of the students तो यहाँ पे क्या है बटा हमें weights का data given है 30 students का किसी कलास के एक कलास के अंदर 30 students है उनके weight का data given है उस data से हमें क्या निकालना है median weight of the student find out करना है तो यहाँ पे क्या है देखते हैं किस तरीके से question करना है सबसे पहले जो हमारी first column है वह किसकी है किलोग्राम में next जो है number of student है हमारे number of student अब weight जो है वो interval क्या है हमारा 40 to 45 next जो है 45 से 50 next 50 to 55 next 55 से 60 60 to 65 next 65 से 70 और last जो है 70 to 75 दीज आर दा intervals अब number of students की बात करें तो क्या है 40 to 45 जितने students है है नेक्स्ट है मारे पास 3 8 6 6 3 और 2 दीज आर दा number of students means frequency गीवन हमें अब यहां पर इनका सम करेंगे तो कितना आएगा 30 students है तो n की value जो है वो कितनी आएगी इनका सम बीत कितना आएगा बिटा 30 next बात करते है अबनी cumulative frequency की अब cumulative frequency किस तरिक के से find out होती है 2 as it is 2 plus 3 कितना हो गया 5 5 plus 8 कितना हो गया 13 13 plus 6 कितना हो गया 19 19 plus 6 कितना हो गया 25 25 plus 3 28 और 28 और 2 कितना आएगा 30 तो यहां पे जो हमारी last वाली value आई है वो n के equal आनी चाहिए तब ही हमारी cumulative frequency का सम क्या है correct है तो अब यह next step क्या करना है हमें n की value जो है 30 है so n by 2 find out करना है n by 2 कितना हो जाएगा 30 by 2 means कितना आगया 15 अब 15 देखना है cumulative frequency में हमारा कहां लाई कर रहा है यहां पे क्या है टू लेस देन 15 है 5 भी लेस देन 15 है 13 भी लेस देन 15 है 19 जो है वो क्या है greater than 15 आगया तो जो हमारी median class होगी वो क्या होगी बटा यह वाली होगी तो यहां पर क्या लिखेंगे हम 15 belongs to 15 belongs to class कौन सी 55 से 60 तो हमारी median class जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी बटा वेस्ट वेल्यू जो है वो क्या हो जाएगी हमारी 55 नेक्स्ट बात करेंगे अपनी cumulative frequency की cumulative frequency क्या हो जाएगी जो भी हमारी median class है उससे उपर वाली frequency कितनी है 13 नेक्स्ट बात करते हैं F की frequency of median class कितनी है हमारी 6 तो F की वेल्यू क्या आगी 6 एच जो होगा height of the class 40 और 45 कितने का difference है विटा सम्में 5 का difference है तो H की वेल्यू क्या होगी हमारी 5 हमारे पास सारी वेल्यू जागी अब हमें क्या गरना है median का formula लगाना है median का formula क्या होता है बिटा L प्लस N बाइ 2 माइनस CF अपॉन में F multiply by H दिस इस दा formula of median तो यहाँ पे वेल्यू देखते हैं क्या आती है L की वेल्यू क्या हमारी 55 उट करते हैं प्लस N बाइ 2 N की वेल्यू क्या हमारी N था हमारा 30 तो यहाँ पे लिख लेंगे बिटा N is equal to 30 तो 30 by 2 माइनस cumulative frequency है 13 multiply H की वेल्यू क्या है 5 और divided by F क्या हमारा 6 इसको simplify कर लेते हैं 55 प्लस 30 को 2 से डिवाइड क्या तो 15 15 माइनस 13 कितना हो जागा बिटा 2 2 की और 5 की multiply की तो 10 अब उन में 6 10 को 6 से डिवाइड करते हैं 10 को 6 से डिवाइड क्या तो 1.67 तो जो मीडियन आ जाएगा हमारा डेटा का तो यहाँ पर क्या लिख देंगे मीडियन ओफ डेटा कितना आ गया 55 और 1.67 करेंगे तो कितना आ गया बिटा प्लस करेंगे तो 56.67 तो मीडियन ओफ डेटा आ गया हमारा कितना आ गया वे श्टूडेंट का वेट 56.67 देस इस दा अंसर आई होप यह क्यूस्टन आपको अच्छे से कलियर हो गया होगा कहीं पर कोई डाउट आता कितना आपको अजब से कलिए में एक हमारा कितना इस कितना आपको अंसर आपको में आपको अंसर आता होगा करेंगे तो 97 कितना आपको